हम अक्सर सुनते आए हैं कि हमने श्राद्ध कर्म को पूर्ण किया। कर्म अर्थात किसी भी कार्य का संपादन। आपको भूख लगी, भोजन करना कर्म हुआ, आपने अपना कर्म पूरा किया, लेकिन उदर में यानी पेट में भोजन के जाने के बाद लीवर ने क्या किया? भोजन का उपयोगी अंश किस तरह बॉडी के हर अंग में पहुंचा? गर्मी लगी, आपने पंखे का स्विच ऑन कर दिया, ये एक कर्म है। इसके बाद पंखा घूमने लगा, हवा आने लगी, ये क्रिया है। किसान बीज बोता है, बीज बोने का कर्म किसान के द्वारा किया गया। जब धरती की उपजाऊ मिट्टी और पानी के साथ मिलकर विशाल काय वृक्ष का रूप धारण कर लेती है, ये कर्म नहीं है, क्रिया है जो स्वतः हुई, आपका कोई रोल नहीं था इसमें। इसी तरह हमारे पूर्वज जो अब इस धरती पर नहीं है, हम निश्चित तिथि पर उनके लिए श्राद्ध कर्म करते हैं और जब पितृ तृप्त हो जाते हैं तो वे हम पर कृपा की वर्षा करते हैं। वहीं कृपा हमारे पितरों द्वारा की गई है, वह क्रिया है। उसी वजह से हमारा जीवन निरंतर सुखमय ढंग से व्यतीत होता है। किंतु मेरे सभी प्यारे दर्शकों, साधकों और शिष्यों, श्राद्ध के साथ श्रद्धा जुड़ी हुई है। यह कर्म पूरी श्रद्धा से पूर्ण करना चाहिए, परिवार सहित करना चाहिए। कई बार आपके बच्चे, जिन लोगों के लिए आप माता-पिता अपने पूर्वजों के लिए श्राद्ध कर्म कर रहे हैं, लेकिन आपके बच्चे कभी उनको देख नहीं पाए, उनके जन्म से पहले ही उनकी मृत्यु हो गई। लेकिन जब वो श्राद्ध कर्म रहते हैं, उस क्रिया को करते हैं, तो पूर्वज उन्हें भी आशीर्वाद प्रदान करते हैं। इसलिए हर शुभ और मांगलिक कार्यों पर अपने पूर्वजों को याद करें और श्राद्ध पक्ष में श्रद्धा के साथ इस क्रिया को पूर्ण करिए। वो आएंगे और आप सबको आशीर्वाद प्रदान करेंगे।